नमस्कार दोस्तों, welcome to cooking simplified. दोस्तों, हम सब जानते हैं कि Diwali is just around the corner और सबके घर में तैयारियां स्टार्ट हो चुकी होगी। सब लोग, हम लोग नए नए रेसिपीज़ ढूंढ रहे होंगे। तो मैं अभी आने वाले कई एपिसोड सिर्फ दिवाली के नमकीन और मिठाइयाँ बनाऊंगी अलग-अलग। तो आज मैं बनाने वाली हूँ तुअर बीज के कचौरी। तो क्योंकि प्याज और you know आलू और प्याज के तो कचौरी हम लोग कई बार खाए हैं, तुअर बीज आती है साल में एक बार, तो उसको तो बनना पड़ता ही है। और आपको बताऊंगी मैं, आपको टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी कि कचौरी के कवर जो है वो इतना खस्ता और क्रिस्पी कैसे बनती है, उसका स्टफिंग का परफेक्ट मसाला कैसे बनाते हैं। ये छोटी-छोटी जो टिप्स है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है कचौरी परफेक्ट बनाने के लिए। और उसके अलावा भी एक वेरिएशन बताऊंगी कि सूखा कचौरी के अलावा आप कचौरी का चाट कैसे बनाते हैं, ताकि आप दिवाली में ये बना सके, आपके यहाँ भी गेस्ट आएंगे, घर में भी आप बना के खा सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है ये। तो चलो अभी बिना देरी के ना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, कचौरी बनाने के लिए ना पहले आटा गूंद लेंगे और उसके लिए लिया है मैंने तीन कप मैदा। मैदा से ना बहुत खस्ता बनता है, तो इसमें और कुछ आटा नहीं मिलाएंगे, प्योर मैदा ले लेंगे तीन कप और थोड़ा सा नमक डालेंगे, करीबन तीन चौथाई चम्मच नमक डाल के उसके अंदर मोयन के लिए ना चार टीस्पून तेल डाला है मैंने। और इसको अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा, ड्राई मिक्स, पानी से भिगाने से पहले ना, पानी से गूंदने से पहले इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयन करेक्ट हुआ है कि नहीं ये चेक करने के लिए एक सिंपल तरीका है। इसको जब हम हाथ में मुट्ठी लेते हैं ना तो पकड़ में आना चाहिए, होल्ड होना चाहिए। ये देखिए ये नहीं हुआ, इसका मतलब ये मोयन सही, सही तरीके से नहीं बना। तो इसीलिए मैंने ना चार टीस्पून तेल और डाली हूँ। और आप देखिए शायद अपना आपका थोड़ा सा चम्मच बड़ा हो सकता है, कि ज़रूरी नहीं है कि आप भी चार चम्मच ही डालें, आप बस देख ही डालिए। और इसका मतलब मोयन हुआ है कि नहीं। देखिए ऐसे मुट्ठी में आना चाहिए, तो इसका मतलब ये परफेक्ट तरीके से बन गया है। इसके बाद ना पानी थोड़ा-थोड़ा डाल के आपको आटा भिगाना पड़ेगा। करीबन एक गिलास पानी लिया है मैंने और पूरा एक गिलास भी पूरा यूज़ नहीं होने वाला है, करीबन थ्री फोर्थ ग्लास यूज़ हुआ है। लेकिन पानी ना आप धीरे धीरे से देख के ही डालिए और अच्छे से उसको नीड कर दीजिए, क्योंकि ये टिप नंबर वन है कि आप अगर आटा अच्छे से गूंदेंगे, moin बराबर होगा और पानी धीरे धीरे से डाल के गूंद के आप आटा बनाएंगे तो kachori का जो आउटर कवरिंग है उसका बहुत ही खस्ता बनता है और बहुत अच्छा बनता है। तो इसको आपको टाइम निकाल के ना दस मिनट लगेंगे, लेकिन आप ऐसा ही कीजिए, उसको बिल्कुल पेशेंस के साथ गड़बड़ करके आप मत कीजिए। साइड से पूरा निकालते हुए आटा गूंदते हुए उसको ना धीरे धीरे पानी डाल के आप आटा भिगा दीजिए। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है kachori बनाने का, उसका कवरिंग के लिए परफेक्ट कवरिंग आपको ऐसा चाहिए तो आपको अच्छे से आटा पहले भिगाना पड़ेगा। और अभी ऑलमोस्ट आटा भीग गया है हमारा, तो इसको आपको दिखाती हूँ मैं, इनफैक्ट क्लोज़अप तरीके से आपको दिखाऊंगी अभी कि ये कैसा दिखता है, कैसा खिंचता है। आपको देख सकते हैं आप, इसका कंसिस्टेंसी आप आराम से देख सकते हैं। देखिए तो इस तरीके से आटा भीगना चाहिए, मीडियम, बिल्कुल कड़क नहीं। समोसे के लिए ना हम नॉर्मली कड़क भिगाते हैं, बट kachori के लिए ना ये हम लोग नॉर्मल चपाती का आटा बनाते हैं ना हर दिन, उससे थोड़ा सा स्टिफ बस, और बस हो गया है। उसको ढक के रख देंगे बाजू में और आधी घंटा के लिए मिनिमम रेस्ट दे देंगे। और सिंस मैं तुअर की बीज की kachori बना रही हूँ या लिलवा की kachori, ये देखिए तुअर की बीज अभी मार्केट में ना बहुत फ्रेशली अवेलेबल है और ये सीजनल है, ऐसा नहीं कि हर महीना आपको मिल जाएगा ये। तो आप ये ज़रूर बनाइए। और देखिए मैंने आधा केजी तुअर के बीज लेके आई हूँ और छील के उसको रख दिया था पहले ही। और इसको पहले ना अभी पानी में धोना पड़ेगा दो तीन बार, ताकि उसका अंदर का मिट्टी या गंदगी कुछ भी हो निकल जाए। देखिए कितना सुंदर लग रहे हैं, कितना फ्रेश है ये दाने बिल्कुल। तो इसको क्या करेंगे हम, पहले पानी में ना अच्छे से डुबा के धो लेंगे दो तीन बार और उसको भी हम साइड में रख देंगे। और उसका kachori का मसाला बनाएंगे पहले। और उसके लिए पहले एक पैन में ना दो टेबलस्पून धनिया सीड्स लिया है मैंने, coriander seeds, एक टेबलस्पून saunf लिया है और आधी टेबलस्पून जीरा लिया है। इन तीनों चीज़ों का ना दो से तीन मिनट करीबन सिम पे ना आपको सेकना है। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिए कि मसाले जब भी आप सेकते हैं तो सिम पे सेकिए और ठंडा होने के बाद ही उसको क्रश कीजिए। अगर आपको ऐसा क्रश करना बोर हो रहा है ना, आप मिक्सी में भी उसको हल्का सा पल्स आ, कर सकते हो। आ, मुझे इसका स्वाद बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं उसको कूट रही हूँ और घुमाने से देखिए ऐसे कोर्सली ऐसा थोड़ा दरदरा पाउडर हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसको मैं ना हम निकाल के कटोरे में बाजू में रख देंगे ताकि जब हम stuffing की तैयारी करेंगे तो ये मसाला काम आएगा। और उसके अलावा आपको लेना है हरी मिर्चें, अराउंड थ्री टू चार लिया है मैंने, तीन से चार, आप थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा लहसुन, एक पूरा एक लहसुन की कली लिया है मैंने, पूरा बल्ब। और जिंजर लिया है, अदरक लिया है, करीबन 1.5 इंच लिया है जिंजर। और इसको भी ना सब मिला के अच्छे से कूट के उसका पेस्ट बना दिया है मैंने, इसका बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो ये भी आप मिक्सी में कर सकते हैं, बट इसमें करना बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अभी क्या करेंगे, मीडियम साइज़ की मिक्सर लिया है मैंने और उसके अंदर ये तुअर के बीज जो धो के रखा था ना उसको पीसना है। तो ये सारा मिला के एकदम मत पीसिए, थोड़ा थोड़ा दो बार आप पीस लीजिए। देखिए इस तरह का दरदरा पेस्ट होना चाहिए, ये एकदम बारीक भी नहीं और एकदम दरदरा भी नहीं है। तो अभी मसाला की तैयारी करेंगे, stuffing का तैयारी करेंगे। और उसके लिए लिया है मैंने दो टेबलस्पून तेल और उसके अंदर बेसन पहले डालूंगी, दो टेबलस्पून बेसन डाली हूँ मैंने और इसको अच्छे से हिला देंगे। बेसन का ना डालने से अच्छा सा कंबाइन होता है सारा मसाला और इसका अच्छा स्वाद भी निकल के आता है। तो बेसन डालिए पहले और इसको ना धीरे धीरे से लो फ्लेम पे उसको सेकिए ब्राउन होते तक के। और उसके बाद उसके अंदर डालेंगे ये हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट जो कूट के रखा था ना वो डालेंगे और मिक्स कर देंगे। आ, अच्छे से मसाले को सेकने दीजिए, सिम पे मिक्स होने दीजिए और इसको लगेगा तीन चार मिनट करीबन। आ, और लेकिन मीडियम या हाई फ्लेम पे आप बिल्कुल मत कीजिए इसको। और ऐसे उसको बीच बीच में हिलाते हुए ये देखिए बन गया है, अच्छे से कंबाइन हो गया है ये। अभी इसके अंदर डालेंगे ये धनिया का पाउडर जो बनाया था ना, धनिया, सौंफ और जीरे का, और उसको डालेंगे करीबन दो टेबलस्पून और इसको मिक्स करेंगे। अभी हम देख सकते हैं कि ये थोड़ा ड्राई लग रहा है। तब आप क्या कर सकते हैं, हमेशा दो टीस्पून तेल डाल दिया मैंने, क्योंकि मसाला को थोड़ा तेल चाहिए और सिकने को भी, तो सिर्फ दो टीस्पून तेल डाल दिया और उसको अच्छे से सेक देंगे करीबन दो से तीन मिनट, सारे मसाला कंबाइन हो जाएंगे। इसके बाद डालेंगे ये पेस्ट, जो तुअर के बीज का पेस्ट था ना, वो सारा पेस्ट इसके अंदर डाल देंगे। और अभी करीबन आपको 10 मिनट लगेगा, लेकिन आप सिम पे ना उसको धीरे धीरे से बीच बीच में हिलाते हुए आप उसको सेक, मसाले को सेकिए आप।
क्योंकि ना इसको थोड़ा टाइम लगता है और ज़ोर से भी आप मत कीजिए क्योंकि ये जल जाएगा। और इसको धीरे धीरे से ऐसे सेकने से ना उसका कच्चापन भी निकलता है। तो आप बस उसको हिलाते हुए और नीचे जो भी कुछ चिपका है उसको निकलते हुए, निकालते हुए आप उसको अच्छे से स्टर करके मसाले को तैयार कर सकते हैं stuffing. और आप देख सकते हैं जितना मॉइस्चर था पहले। और एक बात मैं आपको बोलना भूल गई, क्योंकि जब आप तुअर के बीज आप जब पीसते हो ना तब पानी डाल के बिल्कुल मत पीसिए, इसको बस बीज को पीसना है आपको। तो आप देख सकते हैं आपका जो भी मॉइस्चर था बीज, बीज में वो सब निकल रहा है और काफ़ी ड्राई हो रहा है। तो इसको आप सेकिए ऐसा और देखिए धीरे धीरे से ऑलमोस्ट सब हो गया है। 10-12 मिनट लगा। फिर 2-3 मिनट के लिए ना उसको ढक के भी पका लेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं क्योंकि वो जल सकता है नीचे से। सो 3-4 मिनट काफ़ी है सिम पे। उसके लिए उसको हाँ, अच्छे से अभी सिक गया है, उसको स्टर करेंगे। देखिए सब मसाले को अच्छे से मिक्स करके अभी इसमें हम लोग सूखा मसाला डालेंगे। आ, पहले डालेंगे हींग, एक चौथाई चम्मच हींग डाली हूँ, उतना काफ़ी होगा, लेकिन हींग का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है इसमें, तो आप ज़रूर डालिए हींग। और इसको भी पहले मिक्स कर लेंगे और उसके बाद डालेंगे सारे सूखा मसाला। कुछ ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बस हल्दी, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच हल्दी और वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, और थोड़ा सा धनिया पाउडर क्योंकि हमने पहले भी धनिया कूट के डाला था, और ये garam masala है आधा चम्मच, बस इतना काफ़ी है। अभी थोड़ा सा ना दो टीस्पून तेल डाल देंगे उसके ऊपर और नमक तीन चौथाई चम्मच नमक है और दो टीस्पून तेल अभी बस उसके अंदर डाल दिया है ताकि सारे मसाला अच्छे से सिक जाए और मिल जाए आ, वो बीज में। तो देखिए इसको धीरे धीरे से आप अच्छे से मिला दीजिए, सारे मसाला और बीज अच्छे से कंबाइन होना चाहिए। आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली ब्लेंड हुआ है ये। अभी थोड़ा सा मीठा और खट्टा टेस्ट आने के लिए शक्कर लेंगे, तीन चौथाई चम्मच शक्कर है ये, और उसके अंदर डालेंगे citric acid. और ये देखिए एक चौथाई चम्मच लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, बाद में आप लेमन जूस, आधी लेमन डाल सकते हैं। ये देखिए दोनों को मैंने ना मिला के पीस लिया है और ये मिक्सचर के अंदर डाल दिया है, stuffing के मिक्सचर के अंदर। और अभी सारा सामान मिला के अच्छे से एक बार और फाइनल मिक्स करना पड़ेगा। तो इसमें हमारा हल्दी, नमक, आपका स्पाइसीपन, थोड़ा सा मीठा, थोड़ा सा खट्टा, सब कुछ, सब फ्लेवर्स है इसमें। बढ़िया लगता है, आप टेस्ट करके देख लीजिए। और आपको लगता है कि थोड़ा नमक की ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं। अभी ये मसाला रेडी हो गया है बिल्कुल, आप देख भी सकते हैं थोड़ा ड्राई अच्छे से बन गया है ये। तो इसको ठंडा करना पड़ेगा kachori बनाने से पहले।
और ये ना उसको ठंडा करने के लिए रख के थोड़ा हरी मिर्चें काट के रखेंगे, क्योंकि ये kachori के साथ बहुत टेस्टी लगता है। उसके साथ ही बाद में फ्राई कर लेंगे। इसके ऊपर चाट मसाला डालने से ना बहुत टेस्टी लगती है ये। अभी ये ठंडा हो चुका है तो इसका ना छोटे छोटे ऐसे गोले बना के ना, पेड़े बना के आपको रखना पड़ेगा, ताकि जब हम stuffing बनाएंगे, इंसर्ट करेंगे इसके अंदर, kachori के अंदर, तो बहुत आसान होगा हमारा काम। तो सारे पे, सारे आ, मसाले का ऐसा पेड़ा बना के पहले ही रेडी कर दीजिए आप। अभी हम आटे की तरफ जाएंगे। आटा देख सकते हैं अच्छे से बन गया है वो। दो तीन मिनट और गूंद लेंगे उसको, ताकि उसका फ्रेशनेस बरकरार रहे और एयर रहे उसके अंदर। अच्छे से गूंद के ना थोड़ा सा एक पोर्शन ले लेंगे, थोड़ा बड़ा पेड़ा समझ लीजिए, और हाथ से ही आपको ऐसा करना है, आपको बेलन से बेलने की भी ज़रूरत नहीं है। हाथ से फट से बनती है और बेलन से भी सौ गुना अच्छा बनता है ऐसा। तो आप हाथ से ही ऐसा बस फ्लैट करके उसको थोड़ा बड़ा कर दीजिए और बीच में ना वो पेड़ा बना के जो रखी थी ना वो आप डाल दीजिए अंदर। और थोड़ा ज़्यादा है तो मसाला आप निकाल सकते हैं या कम है तो थोड़ा डाल भी सकते हैं। और उसका जो एजेस है ना उसको ऐसा सील कर दीजिए, जो हम मोमोज़ बनाते हैं उस टाइप के लिए, you know, या फिर हम लोग गणेश चतुर्थी पे मोदक बनाते हैं, you know, बहुत इजी है वैसा करके। लेकिन एंड को ऐसा दबा दीजिए, क्योंकि kachori का ये है, kachori बना रहे हैं हम, तो इसको फ्लैटन करना है आपको, तो आप ऐसा कर सकते हैं इस तरीके से। बस रेडी हो गया है। और इसी तरीके से आप सारा रेडी करके रख दीजिए। अभी आप तेल देख सकते हैं, तेल बिल्कुल ही ऐसा गर्म उबलता हुआ नहीं है या मीडियम गर्म भी नहीं है, आप देख सकते हैं बिल्कुल। अभी आप धीरे धीरे से एक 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 बबल्स देख सकते हैं आते हुए, क्योंकि ये बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके kachori के लिए कि आपका तेल का जो टेम्परेचर है ना बिल्कुल मतलब बिल्कुल ना के बराबर होना चाहिए, कम होना चाहिए कि you know उसके बाद ही अपने आप ही सीखते रहेंगे। दूसरी बात आपको याद रखना है ये कि इसको टच नहीं करना है आपको या पलटना नहीं है, ये अपने आप ही ऊपर आते हैं। ये देखिए कितने सुंदर तरीके से ऊपर आते हैं ये, इसको बिल्कुल टच करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप ही फ्लोट होते जाएंगे ये और सिकते जाएंगे ये। और थोड़ा ब्राउन होने के बाद तब धीरे से उसको पलट सकते हैं। ये देखिए आप इनफैक्ट थोड़ा ज़्यादा देर भी रुक सकते हैं, एक तरफ का पूरा ब्राउन होने के बाद भी आप उसको पलट सकते हैं। मैंने थोड़ा जल्दी पलटा दिया था आपको दिखाने के लिए। अभी देखिए कलर कैसे चेंज हो रहा है, तो एक बार और पलटा देंगे ताकि उस साइड भी अच्छे से सिक जाए। आपको ना क्लोजअप व्यू भी दिखाऊंगी कलर का। ये देखिए कैसे कलर लाइट ब्राउन हो रहा है। अभी देखिए ये पूरी तरह से तरीके से बन गया है, कितना क्रिस्पी लग रहा है ये, आप देख सकते हैं।
अभी देखिए मैं सेकेंड बैच डाल रही हूँ और इसमें सीधा मैं आठ डाल रही हूँ। पता है एक बैच सीखने को आपको पंद्रह मिनट मिनिमम लगेगा। ओके, तो ये एक्चुअली पहली बार डाल रही थी तो चार आपको डाल के दिखाई थी, लेकिन आठ आराम से बैठ जाएंगे। बट ऐसा नहीं कि हमेशा उतना बैठेंगे, आपका कढ़ाई के ऊपर डिपेंडेंट है, तेल कितना है उसके ऊपर भी डिपेंडेंट है। बस आपको एक और स्लॉट दिखा रही हूँ, बैच दिखा रही हूँ कि कैसे बनते हैं। आप बस डाल दीजिए और छोड़ दीजिए उनको, अपने आप ही ऊपर आके जब फ्लोट होंगे और ब्राउन होंगे तब आपको वो पलटना है। ये kachori बनाने का बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप है ये, इसको मत भूलिए आप। आपको टच करने की ज़रूरत नहीं है, फ्लिप करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप सिक के ऊपर आएंगे। ब्राउन होने के बाद आपको बस पलटना है और थोड़ा अच्छा गोल्डन हो, ब्राउन होने तक के आपको रुकना है। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी लग रहा है ये, और इसको आप धीरे से आप अभी निकाल सकते हैं। आपका kachori रेडी भी हो गया है, इतने सारे एक साथ। अभी हम लोग क्या करेंगे, वो हरी मिर्ची जो काट के रखा था ना उसको तल देंगे, क्योंकि ये kachori के साथ कॉम्बिनेशन बहुत परफेक्ट बैठती है। और इसको भी तल के निकाल के इसके ऊपर थोड़ा सा नमक और चाट मसाला डाल सकते हैं। ये देखिए सारे kachori रेडी भी हो गए हैं कितना जल्दी। और इसका ना आप अभी आपको मैं दिखाऊंगी, आप देख सकते हैं कितना क्रंची बना है ये। आपको एक मैं ना तोड़ के बताऊंगी आगे कि आप देख सकते हैं कितना ड्राई भी उसका कवरिंग आप देख सकते हैं, बिल्कुल तेल वेल नहीं पकड़ा है ये। अभी देखिए आपको तोड़ के बताऊंगी। और अभी kachori चाट बनाएंगे हम लोग। उसके लिए ना एक kachori का को बड़ा चंक्स में मैंने तोड़ दिया है और दही डाल रही हूँ खूब सारा उसके ऊपर। दही को ना हाथ से आप पहले विस्क कर दीजिए और विस्क करते समय आप थोड़ा सा दही शक्कर डाल दीजिए दही में और विस्क कीजिए। और उसके ऊपर हरी चटनी और इमली चटनी डाला है मैंने। आपको डिटेल रेसिपीज़ चटनी के ऊपर, चाट चटनीज़ के ऊपर प्लीज़ मेरा वीडियो देखिए, उसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो ही बनाई हूँ मैंने। और उसके ऊपर डाली हूँ मैंने प्याज बारीक कटी हुई, थोड़ी सी नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और बस थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए धनिया के पत्ते और सेव डाली हूँ। और बस हो गया आपका चाट रेडी, kachori चाट। आप एंजॉय कीजिए, दिवाली मनाइए अच्छे से, खूब खाइए और खिलाइए सबको। Thank you so much for watching and please subscribe to my channel.